हेलो बच्चा पार्टी, कैसे हैं सभी लोग? आई होप कि सब बढ़िया होंगे एंड पढ़ाई लिखाई कर रहे होंगे। So welcome back to the channel, my name is Topper Omar and in today's video we are going to discuss preparation of haloalkanes, that is alkyl halides. Now यहाँ पे जो आप प्रिपरेशन पढ़ने वाले हो उसमें आप टोटल पाँच रिएक्शंस पढ़ोगे, नेमिंग रिएक्शंस होंगी पांचों, और पांचों की पांचों दिलो दिमाग में बैठा लेना, अच्छे से रट लेना। आपको मैंने स्टार्टिंग में बताया ऑर्गेनिक की कि बेटा प्लीज़ एंड प्लीज़ मेरे बेटा आप एक अलग से कॉपी बनाइए जिसमें आप रिएक्शंस लिखिए। तो सिमिलरली जो अलग से रिएक्शन की बात हो रही है उसमें आप ये भी अलग से करना है कि जो नेमिंग वाली रिएक्शंस है उनको भी याद रखना। अब जो ये वीडियो होने वाला है हमारा, ये बेसिकली इलेवेंथ में बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है। इलेवेंथ में डिपेंड करता है मतलब कि इलेवेंथ में इनमें से कई चीज़ें आपने पढ़ी होंगी, बहुत बेसिक इसका इलेवेंथ में पढ़ा होगा, बस दिक्कत ये हो जाती है कि कैसे पढ़ा है वो नहीं बता पाते हो तुम लोग, है ना। तो कोशिश करेंगे जितना बता पाए उतना इलेवेंथ का भी इसमें बता दें, और जितना आपके लिए ज़रूरी होगा उतना ही बताएंगे, पूरा इलेवेंथ भी नहीं पढ़ लेना आके। भाई अगर आपने पढ़ा है वेरी गुड, अगर आपने पढ़ा हुआ है बहुत अच्छी बात है, आपको बहुत ईजी लगेगा सब कुछ, पूरी पांच नेमिंग रिएक्शंस होंगी, पांचों की पांचों हलवा लगेंगी, ठीक है, ठीक, एक दो को छोड़ के, क्योंकि कुछ तो आपने नहीं पढ़ी होंगी। लेकिन जैसे मार्को, जैसे कि फॉर एग्जांपल कुछ ऐसे रिएक्शंस हैं, मार्कोनिकॉव्स रूल, ठीक, अब ये आपने पढ़ा हुआ है, अब अगर आपको ये पढ़ा हुआ आता है बहुत अच्छी बात है, नहीं आता है तो मैं सिर्फ उतना बता दूंगी जो आपके ट्वेल्थ के लिए ज़रूरत होगी, ठीक है। सो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। पहले जानते हैं क्या क्या आपको इस वीडियो में आज जानना है, ठीक है। तो सबसे मेन और सबसे पहले तो जो आप बात करोगे वो करोगे मार्कोनिकॉव्स रूल, जिसकी मैंने अभी भी बात बताई, जो कि आपका कहाँ का पोर्शन है, ये है आपका इलेवेंथ का पोर्शन, आपने ये क्लास इलेवेंथ में पढ़ रखा है, ठीक है। बेसिक वाला बता देंगे जो यहाँ पे जरूरत है, बाकी अगर पढ़ा हुआ है बहुत अच्छी बात है, ठीक है। सेकेंड आप पढ़ोगे बच्चों खराश इफेक्ट, खराश इफेक्ट या एंटाई मार्कोनिकॉव्स रूल इसको बोलते हैं, मतलब मार्कोनिक्स का जस्ट ऑपोजिट। अगेन इलेवेंथ का ये भी था आपका, बट it's okay, यहाँ पे ये भी बता देंगे, ठीक है। एंटाई मार्कोनिकॉव्स रूल इसको बोलते हैं, ठीक है। देन कम्स फिंकलस्टीन रिएक्शन, ठीक है। ये फिंकलस्टीन रिएक्शन जो है ये exclusive method for preparation of alkyl iodide, ठीक। क्या आपको इसमें जानने को मिलेगा? एल्काइल आयोडाइड, ठीक। आप जब इसको बनाओगे, इससे रिएक्शन करोगे, अभी ये भी याद करते जाओ यहीं से, ठीक है, क्योंकि जब आप फिर आगे मैं रिएक्शंस करवाऊंगी तो आपको ये भी पता होना चाहिए, ठीक है। तो एल्काइल आयोडाइड बनाने के लिए होता है। नेक्स्ट है बच्चों आपका स्वार्ट्ज रिएक्शन, ये होता है फॉर एल्काइल फ्लोराइड बनाने के, ठीक। और ये रिएक्शन बड़ी ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन होती है। अभी तो आप हेलो एल्केन्स के बारे में पढ़ोगे, हेलो एरीन्स में भी ये काम आती है, ठीक है। तो मैंने ये किया हुआ है कि हेलो एल्केन्स में आपको ये पहले बता दे रही हूँ, हेलो एरीन्स में और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है ये रिएक्शन, ठीक।
याद रख लो अभी से जो ये लिखा हुआ है ना, एक मैं आपको एक बात और बता दूं, जब आप नोट्स बनाना ना आपने ये जरूर लिख लेना जो यहाँ पहली स्लाइड में लिखा हुआ है, ठीक है। क्यों बना लेना, क्योंकि देखो यहाँ पे आपको सबसे एक बेसिक पता चल जाने वाला है। क्या बेसिक? फिंकलस्टीन रिएक्शन, तो आपको बस याद रख लेना है फिंकलस्टीन रिएक्शन काम आती है आपके एल्काइल आयोडाइड को ही बनाने में, ठीक। फिंकलस्टीन रिएक्शन मेनली किसको बनाने के काम आती है, तो एल्काइल आयोडाइड बनाने के काम आती है। Second one is your Swarts reaction. अब स्वार्ट्स रिएक्शन किसको बनाने के काम आएगा, तो आप बोलोगे भाई एल्काइल फ्लोराइड बनाने के काम आएगा। थर्ड होता है आपका हंस डिकर रिएक्शन, ये होता है बच्चों एल्काइल ब्रोमाइड बनाने का। क्लियर है? Alkyl fluoride, alkyl iodide, alkyl bromide, देखो तीनों के तीनों यहाँ पे बनेंगे, लेकिन तीनों का नाम अलग-अलग होगा, ये इंपॉर्टेंट है। तीनों का नाम अलग-अलग आपको भी ऐसे ही याद करना है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलो इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहो जल्दी से ले लो, स्टार्ट करें। Okay, let's begin with the first rule, that is Markovnikov's rule. ये जो मार्कोनिकॉफ्स रूल होता है ये बहुत आसान होता है, इसमें कुछ भी बहुत ज्यादा तिगड़मबाजी नहीं होती है, आसान सा रूल है, छोटा सा रूल है। ये बहुत बेसिक सी बात बताता है। अगर मैं एकदम शुरुआत में आपको एक आइडिया दूं कि ये क्या बताता है, तो ये, ये कहता है कि भाई हैलोजन वहां जाके लगेगा जहां पे कार्बन कम है, या हाइड्रोजन वहां लगेगा जहां पे कार्बन ज्यादा है। नहीं समझ में आया, इलेवेंथ में नहीं पढ़ा है तो नहीं आया होगा, अब इसी से समझ जाओ। अगर आपने इस लाइन को समझ लिया दैट इज इलेवेंथ में थोड़ा बहुत पढ़ा है, अगर नहीं समझा तो कुछ नहीं पढ़ा, जीरो एकदम इलेवेंथ है। चलो पढ़ते हैं क्या कहता है इसकी, क्या कहती है इसकी डेफिनेशन। ये कहते हैं in case of unsymmetrical olefins, olefins confuse हो रहे होगे, olefins is nothing but alkene समझ लो यहाँ पे, ठीक है, एल्कीन्स डबल बॉन्ड वाले। अच्छा जिसको ये भी नहीं पढ़ा पता है वो ये भी समझ लो भाई, वैसे तो ये पता होना चाहिए आई होप सो सबको, बट स्टिल एक बहुत छोटी सी बात बता देते हैं। एक होते हैं एल्केन्स, एक होते हैं एल्कीन्स, ठीक, देन होते हैं एल्काइंस। एल्केन होते हैं भाई सिंगल बॉन्ड, ठीक, सिंगल बॉन्ड। एल्कीन होते हैं डबल बॉन्ड, ठीक। वैसे तो ये सब आपको पता होगा, आई नो ये सब आपको बहुत अच्छे से आ गया होगा, बट स्टिल मैंने एक जनरल बात बता दी। ये आपके होते हैं सैचुरेटेड की अनसैचुरेटेड, अनसैचुरेटेड, ये होते हैं सैचुरेटेड, ठीक। तो बेसिकली ये होते हैं आपके। तो एल्कीन डबल बॉन्ड वाले की बात हो रही है। Negative part of the addendum, addendum is basically यहाँ पे जो भी आप हैलोजन के साथ वो लगा रहे हो ना, जैसे कि एच बी आर, ठीक, ये एच सी एल होगा, एच सी एल या फिर एच टू एस ओ फोर, कोई एसिड टाइप का आप ले रहे हो, goes to that carbon atom of the double bond which has lesser number of atoms, which has lesser number of atoms. बस ये लाइन याद रखो, मार्कोनिकॉफ्स रूल में, मार्कोनिकॉफ्स रूल में अगर बात करेंगे कि कोई एडेंडम किसके पास जाएगा, या आप जनरल समझ लो, चलो एक्स किसके पास जाएगा, किसमें, मार्कोनिकॉफ्स रूल में, तो आप क्या बोलोगे, उसके पास जाएगा, उस कार्बन, कार्बन के पास जाएगा जहां पे, कौन से कार्बन के पास, जहां पे less number of carbon which has less number of हाइड्रोजन एटम्स होंगे, ठीक। तो यही है आपका सबसे बेसिक मार्कोनिकॉफ्स रूल का, ठीक है। हाइड्रोजन जिसके पास सबसे कम होंगे, जिस कार्बन के पास, उसके पास चला जाएगा हमारा हैलोजन, ठीक है। इस तरीके से इसकी रिएक्शंस होती है। चलो ठीक है, अब इसको मैं जरा एक रिएक्शन समझाती हूँ, यहाँ से मत समझो, यहाँ समझिए, पूरा विजिबल है। Let me check it, yes it is all visible, ठीक है। अब इस रिएक्शन को बहुत ध्यान से देखना, यहाँ पे पूरा क्लियर हो जाएगा। मैकेनिज्म थोड़ा बहुत समझा देंगे, पूरा मैकेनिज्म नहीं, ठीक, मतलब थोड़ा बहुत इन द सेंस मैकेनिज्म समझा देंगे इसका। हर रिएक्शन का देखो मैकेनिज्म बोर्ड के लिए इंपॉर्टेंट नहीं होता है, वो इंपॉर्टेंट होता है आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, ठीक है। तो वो जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे पूछेंगे कौन सा मैकेनिज्म लग रहा है, ठीक, मैकेनिज्म कौन सा लग रहा है आपको बता देंगे। इसके लिए खैर हम मैकेनिज्म भी बताएंगे, इसके लिए बता देंगे, बट कंप्लीट आपका इलेवेंथ में ही होता है, वो सब यहाँ पे इतना नहीं जरूरी है, ठीक है। चलो अब ध्यान समझो यहाँ पे होगा क्या। ये क्या है, एक एल्काइल ग्रुप है, एक एल्काइल ग्रुप है, यस मैम है, राइट। इसका पूरे का नाम क्या है, मैथ एथ प्रॉप, दिख रहा है ना, prop one ene, propene, right. Propene के साथ हमें ऐड करना है एक हमारा, एक हमारा H B R, H B R बोल लो या एच सी एल बोल लो, कुछ हम ऐड करेंगे, ठीक है। चलो ऐड कर दिया मैम, ठीक है, हमने एच बी आर यहाँ पे ऐड कर दिया। कोई रिएजेंट यूज नहीं होता है मार्कोनिकॉफ्स रूल में, वेरी इंपॉर्टेंट, नोट करना है इस बात को। Markovnikov's rule did not consist of या did not include any reagent, कोई रिएजेंट नहीं ले रहा होता ये अपने साथ, ठीक है। सिंपल बोल रहा है भाई कि ये जो हमारा रिएक्शन है, ये जो C H three, C H, C H two है, इसमें एच बी आर को हमने ऐड किया तो क्या बनेगा। अब देखो ये एक तो बी आर दिख रहा है, एक एच दिख रहा है, ऐसे ही तो ब्रेक होगा ना, H B R, H plus B R minus, H C L होता है H plus C L minus, correct, yes ma'am correct. कौन किसके पास जाएगा, मेन तो यहाँ पे ये चीज है कि जाएगा कौन किसके पास, तो ध्यान से समझो बात को। बी आर किसके पास जाएगा, अभी अभी मैंने आपको एक बात बताई, बी आर किसके पास जाएगा, जिसके पास हाइड्रोजन कम है, ठीक। जिस कार्बन के पास हाइड्रोजन कम है, बी आर कूद के उसके पास जाने वाला है, ये हम लोग को एकदम एकदम श्योरिटी है। चलो यानी कि यहाँ पे तो देखो दो हाइड्रोजन है, यहाँ पे तीन हाइड्रोजन है। अब इन दोनों में से double bond, double bond alkene, याद रखो ये तो नहीं आ सकता ना, एल्कीन डबल बॉन्ड की बात होगी केवल, डबल बॉन्ड के उस कार्बन पे जाएगा जिस पे हाइड्रोजन कम है। यार मेरे ख्याल से तो हाइड्रोजन इस पे कम है, तो देखो किस पे आ रहा है बी आर, इस वाले एरो दिख रहा है सबको, सबको एरो विजिबल होगा। ये एरो जो बना हुआ है देखो कहाँ जा रहा है, सी एच के पास आ जा रहा है, या राइट, ये रहा हमारा एरो, सी एच के पास जा रहा है, करेक्ट। तो अब आप इसको उल्टे तरीके से बोल सकते हो, मैंने ये भी याद कराया भाई, उल्टे तरीके से क्या बोलोगे कि हाइड्रोजन उसके पास जाएगा जिसके पास ऑलरेडी हाइड्रोजन ज्यादा है। It is up to you, आप कैसे भी याद कर लो। कार्बन उसके पास जाएगा जिसके पास हाइड्रोजन कम है, हाइड्रोजन उसके पास जाएगा जिसके पास हाइड्रोजन ज्यादा है। क्लियर है ये बात? तो ये वाला हाइड्रोजन उठ के यहाँ आ गया, देखो कितना सिंपल है। यही होता है मार्कोनिकॉफ्स रूल, ठीक, इतना ईजी है।
कोई रिएजेंट यूज नहीं होगा हमारा यहाँ पे मार्कोनिकॉफ्स रूल पे। क्या बना देखो, C H three C H C H three. अब देखो टूटेगा कैसे, C H three C H C H three. अब बात को समझो, मैं इसको आपको एक तरीके से समझाती हूँ, वहां नहीं यहाँ पे समझो, वो सारी बातें यहाँ पे समझो। Just a second, just a second, चलो वो सारी बातें जरा जो भी समझी अभी वो यहाँ पे समझो। हमारे पास था C H three single bond C H double bond, sorry C H three single bond C H double bond C H two. सारी वैलेंसीज फिल हैं कार्बन की, एक दो तीन चार, सारी वैलेंसीज फिल हैं। ऐड किया हमने बच्चों एच बी आर, राइट। तो मार्कोनिकॉफ्स रूल लगाना है हमें, क्या लगाना है, मा-, मार्कोनिकॉफ्स रूल, ठीक, ये रूल हमें लगाना है। इस रूल के अकॉर्डिंग मैम आप, आप बोलोगे कि हमको ये पता है कि भाई ये वाला जो बी आर है यहाँ से उठेगा और चला जाएगा ऐसे कार्बन डबल बॉन्ड के ऐसे, याद रखो बच्चों मैं बोल रही हूँ डबल बॉन्ड, कई बच्चे गलती करते हैं कि भाई यहाँ पे कम है वहां पे कम है, नहीं, डबल बॉन्ड के, ठीक है, डबल बॉन्ड के ऐसे कार्बन पे जाएगा जिस पे हाइड्रोजन कम है, तो जैसे कि आपने अभी भी देखा था इस पे चला जाएगा, ठीक है। ये एच किस पे जाएगा, तो भाई बचा हुआ एच उसके बगल वाले में जा रहा है, ठीक। इसका मैकेनिज्म इंपॉर्टेंट है, ये रटा नहीं जाता, इसका मैकेनिज्म होता है एक्चुअली में ये क्यों हो रहा होता है। अगर इसका एक रीजन बताओ, पूछूं मैं आपसे बेटा ये क्यों हो रहा है, तो आप रीजन क्या दोगे? इसका रीजन होता है बच्चों कार्बोकैटायन की वजह से, कार्बोकैटायन, ठीक, एक, एक पे पॉजिटिव चार्ज आएगा जब डबल बॉन्ड टूट रहा है, जब अभी मैं जब मैकेनिज्म समझाऊंगी तो फिर से समझा दूंगी, ये डबल बॉन्ड ब्रेक कर रहा है, राइट, डबल बॉन्ड को ब्रेक करेगा और इन सबको ऐड वैड कर रहा है, ठीक। डबल बॉन्ड ब्रेक होगा बच्चों, इ-, दोनों इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन है, ठीक। अब सिग्मा और पाई बॉन्ड पता है सबको, किसी को याद है सिग्मा बॉन्ड पाई बॉन्ड, ये आपने पढ़ा होगा इलेवेंथ में, सिग्मा बॉन्ड सिंगल बॉन्ड, बस ऐसे समझो, अभी ऊपर ऊपर समझो, सिंगल बॉन्ड डबल बॉन्ड पे पाई आता है, ठीक। यहाँ पे कौन सा बॉन्ड होगा, पाई बॉन्ड होगा, ठीक है मैम समझ गए ये बात। अब यहाँ पे पाई बॉन्ड है, बॉन्ड ब्रेक हुआ, एक इलेक्ट्रॉन शिफ्ट, बॉन्ड ब्रेक हुआ, बाकी चीजें शिफ्ट हुई, तो ये जब बॉन्ड ब्रेक होगा तो एक पे आएगा पॉजिटिव चार्ज, एक कार्बन पे आएगा पॉजिटिव चार्ज, तो वो होगा कार्बोकैटायन। अब बॉन्ड इस साइड शिफ्ट हो रहा है तो मान लो इस पे आ रहा है पॉजिटिव चार्ज, इस पे पॉजिटिव चार्ज आया, कार्बोकैटायन बना, कार्बोकैटायन बनेगा तुरंत की तुरंत ये पूरी रिएक्शन जो अभी मैं बता रही हूँ वो बन जाएगी, ठीक है। नहीं सुनना है कोई दिक्कत नहीं, वापस से बताऊंगी, फिर से बता दूंगी ये बात, ठीक है। चलो यहाँ पे समझो इस बात को, ये हमारी पूरी रिएक्शन है, इतना तुम लोग समझ गए क्या बना यहाँ से, C H three C H और क्या साथ में सी एच टू। अब देखो ये बॉन्ड टूटा, एक बॉन्ड सिंगल बॉन्ड हो गया सी एच, अब यहाँ पे एक और एच आके लग गया तो सी एच थ्री हो जाएगा, राइट। यहाँ पे सी एच और क्या आ गया बी आर, तो ये बी आर यहाँ ऊपर लगा दे रही हूँ, चाहे नीचे लगा लो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। देखो एक प्रोडक्ट तो आपका ये बन गया। बताओ मुझे किसी को इसमें कोई कंफ्यूजन? क्या किया हमने, हमने लगाया मार्क, पूरा विजिबल है ना, मार्कोनिकॉफ्स रूल लगाया। मैम ने बोला था, कोई आगे आपसे पूछेगा तो आप कैसे जवाब दोगे? मैम ने बोला था कि जो पूरा हमारा एक प्रोडक्ट है, मान लो हमारा सॉरी रिएक्टेंट है, रिएक्टेंट में इन केस ये पूरा रिएक्टेंट है R C H C double bond C H two, alkene olefins वाली चीज यूज हो रही है, एल्कीन्स वाले, ठीक। डबल बॉन्ड के उस कार्बन पे हाइड्रोजन जाए, या, अ, डबल बॉन्ड के उस कार्बन पे, मैं लिख भी दे रही हूँ ये बात, डबल बॉन्ड के उस कार्बन पे हैलोजन जाएगा जहां हाइड्रोजन कम होगा। बस बस यही है आपका मार्कोनिकॉफ्स रूल, खत्म बात। डबल बॉन्ड के उस कार्बन पे हैलोजन जाएगा जहां पे, जहां पे हाइड्रोजन कम होगा, ठीक है। अब हाइड्रोजन हमें कम दिखा, यहाँ पे हमने उठाया लगा दिया यहाँ पे हैलोजन। डबल बॉन्ड के उस कार्बन पे हैलोजन जाएगा जहां पे हाइड्रोजन कम होगा, ठीक है। सिंपल है, इजी है। बची हुई जगह पे हाइड्रोजन को भेज देना, ठीक है। सारा खेल कहाँ हो रहा है बच्चों, सारा खेल कहाँ हो रहा है, डबल बॉन्ड वाले पे हो रहा है। चलो वापस आते हैं जरा इस पे। चलो तो मैम ये तो हम समझ गए कि ये हमारा प्रोडक्ट जो है ये बन गया, या ये हमारा जो प्रोडक्ट है ये बन गया। इस प्रोडक्ट का नाम क्या होगा, इसका नाम होगा टू ब्रोमो प्रोपेन, ठीक। ये भी आ सकता है, ये भी आपको याद रखना। अब नेमिंग मैं क्या बता दूं, नेमिंग अभी बता चुके हैं पहले भी आपको, इलेवन टेंथ सब में पढ़ी हुई है नेमिंग, और मैंने आपको इसीलिए स्टार्टिंग में भी यहाँ पे भी नेमिंग बताई हुई है, अगर आपको याद हो मैंने नेमिंग आपको कराई हुई है, ठीक है। सो नाउ अब क्या क्वेश्चन बोल रहा है, हाँ तो एक तो आपका ये बन गया टू ब्रोमो प्रोपेन, नंबरिंग तो आप सब जानते हो ना, मैथ एथ प्रॉप ब्रोमीन लगाए टू पे तो टू पे ब्रोमो, और तीन है तो प्रोप, सिंगल बॉन्ड है तो एन, टू ब्रोमो प्रोपेन, ठीक है। अब देखो अलग से कुछ और भी दिख रहा है, हाँ हम आपने ऊपर वाली बात तो हमको बता दी, वो हम समझ गए, नीचे क्या है ये आपने नहीं बताया उसमें। तो ध्यान से देखो, आप बोलोगे कि मैम अगर इस पे जाता तो क्या होता, अगर इस वाले पे ये बी आर लगता तो क्या होता, ऐसा तो हो सकता ना, लग तो बी आर उस पे भी सकता था, लग तो बी आर इस पे भी सकता था। अगर इस पे जाएगा बच्चों ये बी आर, ये बी आर इस पे जाएगा, ये भी बनेगा, ये बी आर उस पे भी जाएगा इस पे भी जाएगा, लेकिन जिस पे जब बात को समझो थ्री डिग्री सब कुछ बेसिक है, सब कुछ। अगर आपने इलेवेंथ नहीं पढ़ा तो चीज़ें कॉम्प्लेक्स होती जाएंगी, इलेवेंथ पढ़ा है तो यहाँ पे बहुत आसान लगेगा, लेकिन कॉम्प्लेक्स होने नहीं देंगे आपको, हम पूरी चीज़ें समझा रहे हैं, आप बस पेशेंस के साथ समझते चलो, कुछ कंफ्यूजन नहीं आएगी, ठीक है। अ, एक सेकेंड रुकना, तब तक इतना देख लो जरा, मैं जैकेट पहन लूँ, मुझे लग रही है ठंडी। ओके बेटर। हाँ, अब बात को मेरे और ध्यान समझो, ठीक है बच्चों। जो कार्बोकैटायन वाली बात बताई मैंने, कार्बोकैटायन समझ गया ना, कार्बन और कैटायन बन रहा होगा, राइट, ओके। तो उसमें जब आप स्टेबिलिटी देखोगे तो क्या होती है स्टेबिलिटी की 3 degree greater than 2 degree greater than 1 degree, ये एक स्टेबिलिटी होती है कार्बोकैटायन वाली। 3 डिग्री बड़ा होता है 2 डिग्री से एंड 2 डिग्री बड़ा होता है 1 डिग्री से। तो अगर, अगर मैं आपसे पूछूं, अब 3 डिग्री 1 डिग्री पता है ना भाई, टर्शरी सेकेंडरी प्राइमरी नहीं भी पता तो अभी आपको स्टार्टिंग वाले वीडियोस में भी बताया हुआ है मैंने, ठीक है। तो ध्यान से देखो यहाँ पे ये कौन सा डिग्री है, मैं पूछूं बच्चों ये वाला डिग्री बताना जरा आप, तो क्या बताओगे? 1 पे ही लगा हुआ है यार ये तो। हैलोजन जिस, जिसको ये भी नहीं पता है वो ये भी सुन लो, हैलोजन जिस कार्बन से कनेक्ट है वो कितने कार्बन से कनेक्ट है ये डिग्री बताता है। हैलोजन जिस कार्बन से कनेक्ट है वो फर्दर कितने कार्बन से कनेक्ट है ये डिग्री बताता है। अब आप ये मत सोचना कि अरे मैम ये तो फिर ये इससे भी कनेक्ट है, ये इससे भी कनेक्ट है ना, ध्यान से देखो ये कार्बन तो इस वाले कार्बन से केवल कनेक्ट है, है ना, ये कार्बन सिर्फ इस वाले कार्बन से कनेक्ट है, उसके बगल वाला कार्बन इससे कनेक्ट है, दैट is ये 1 डिग्री है, this is, this is 1 degree, ठीक। इस पे आते हैं जरा। हम्म, हैलोजन जिस कार्बन से कनेक्ट है वो कितने कार्बन से कनेक्ट है, तो यहाँ पे देखोगे वो 2 कार्बन से कनेक्ट है, दैट इज ये बन रहा है आपका 2 डिग्री, करेक्ट। बोलो ये बात समझ में आई सबको? हैलोजन जिस कार्बन से कनेक्ट है वो कितने कार्बन से कनेक्ट है, ये क्या बताता है, ये डिग्री बताता है। ओके मैम समझ गए, चलो ठीक है। तो यानी कि हमें 2 डिग्री दिख रहा है यहाँ पे, हमें 1 डिग्री दिख रहा है यहाँ पे। अब और ध्यान दो क्या बताया है, 3 डिग्री ज्यादा स्टेबल होता है, then 2 degree, then 1 degree. 3 degree तो यहाँ पे है नहीं, बचे क्या 2 और 1 डिग्री। तो कौन ज्यादा बनेगा, 2 डिग्री वाला या 1 डिग्री वाला? अगर पूछा जाएगा तो आंसर होगा 2 डिग्री वाला। इसीलिए जो 2 डिग्री बना है उसको ध्यान से देखो जरा, क्या लिखा है उस पे, उस पे लिखा होगा मेजर प्रोडक्ट, राइट। इसको मैं इरेज कर देती हूँ। हम्म, अब जरा ध्यान से देखो, जो आपका 2 डिग्री वाला है उस पे लिखा है मेजर प्रोडक्ट, क्योंकि वो ज्यादा बनेगा। और जब आप, अ, जब एक्सपेरिमेंट्स करके देखा जाता है तो पता चलता है कि ये बनता है अराउंड 55%, ये बनता है around 45%। That is this one is a minor product. क्या ये बात सबको समझ में आई? मार्कोनिकॉफ्स रूल समझ में आया? मार्कोनिकॉफ्स रूल तो एक सिंपल सी डेफिनेशन बोलता है, उसका हिसाब, उसके हिसाब से अगर कोई अनसिमेट्रिकल एक ओलेफिन्स दिया हुआ है, अनसिमेट्रिकल, उसमें एल्काइल भी लगा हुआ है, ठीक है, तो उस पर्टिकुलर टाइम पे हमने जब रिएक्शन कराई H B R, H C L कोई भी चीज़ है, अच्छा one more thing, H B R, H C L, H I, कोई भी चीज़ है, नोटिस करना इस बात को, आगे वाली रिएक्शन में समझ में आएगी ये बात। कोई भी रिएक्शन हो रही है इनके साथ, ठीक, तो हैलोजन उस वाले कार्बन पे जाके लग जाएगा। किस कार्बन पे जाके लगेगा? जिस पे ऑलरेडी हाइड्रोजन कम है, ठीक, पहली चीज ये। और एल्कीन्स वाले में ध्यान देना, ठीक, तो ये आप समझ गए होगे वो। फिर हाइड्रोजन किस पे जाएगा यार, जो दूसरा है उस पे हाइड्रोजन चला जाएगा, तो हाइड्रोजन आके ज्यादा जिस पे हाइड्रोजन उस पे लग जाता है, ठीक है। तो एक हाइड्रोजन इस पे है, दो हाइड्रोजन इस पे है, तो किस पे लगेगा अगर मैं पूछूँगी तो आप बोलोगे मैम ये लगेगा टू हाइड्रोजन वाले पे। हाइड्रोजन किस पे लगेगा? जिस पे ज्यादा हाइड्रोजन है, ठीक है मैम। डबल बॉन्ड ब्रेक हो रहा है बच्चों सिंगल बॉन्ड में, डबल बॉन्ड ब्रेक हो रहा है किसमें? सिंगल बॉन्ड में। अगर डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड में ब्रेक हो रहा है तो किसी को पता है वो रिएक्शन क्या होती है? मैम किसी को नहीं पता। अगर ये पूछ लिया जाए तुम लोगों से, जैसे टीचर्स पूछते हैं कितने बच्चों को पता है ये आंसर, तो बच्चे हाथ उठाते हैं। तुम लोग का केस उल्टा है ना, सच बताओ, उन बच्चों में से हो ना जिनसे पूछो कितनों को ये आंसर नहीं पता, तो सबका हाथ ऊपर होगा एकदम। जो इलेवेंथ में नहीं पढ़े उनका यही हाल होता है, और कोरोना के बाद तो एकदम कोई दो राह नहीं है कि एकदम सेम यही हाल होता है, राइट। चलो, so double bond single bond में ब्रेक हो रहा है बच्चों, एडिशन रिएक्शन, अगेन इंपॉर्टेंट, अभी बताऊँगी क्यों इंपॉर्टेंट है आगे एक, अ, डेफिन जब आप दूसरा वाला रूल पढ़ लोगे इसी के बाद वाला एंटाई मार्कोनिकॉफ्स रूल, तो आपको पता चलेगा एक एडिशन रिएक्शन होता है, दूसरी दूसरी रिएक्शन देती है, तो उस पर भी डिफरेंस होता है, ठीक है। डबल बॉन्ड ब्रेक हुआ सिंगल बॉन्ड में, तो यह है एडिशन रिएक्शन, ठीक। कैसी रिएक्शन है? एडिशन रिएक्शन, ठीक। इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं? Electrophilic, electron lover, electron, electrophilic, philic मतलब प्यार करना, सो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन बोलते हैं इसको, ठीक है। चलो इसका स्क्रीनशॉट लेना, जल्दी से ले लो, मैं इसको इरेज कर देती हूँ, फिर इसके थोड़ा सा मैकेनिज्म के बारे में जानेंगे, ठीक है। चलो जल्दी से लो स्क्रीनशॉट, फटाफट वाला स्क्रीनशॉट होना चाहिए, सबने ले लिया? ओके नेक्स्ट। अच्छा ये तो पढ़ा चुके हैं, हाँ तो ये बता दिया ना मैंने, यहाँ पे शायद नहीं बताया मैंने, ये बनेगा आपका बच्चों मेजर प्रोडक्ट, ठीक, एकदम ऊपर चला गया है मेरी राइटिंग, ये बनेगा आपका मेजर प्रोडक्ट। माइनर कब बनेगा? जब ये बी आर वन डिग्री वाले पे लगेगा, ठीक, क्योंकि three degree greater than two degree greater than one degree carbocation के केस में, ठीक। कार्बोकैटायन समझाते हैं, समझाते हैं, कई बच्चे सोच रहे होंगे अरे मैम आधी अधूरी बात क्यों बता रही हैं आप, कहाँ गया, हम्म।
ठीक है, अभी बेसिक थोड़ा सा और समझो जरा एक दो बातें। अगर सी एल लगा दे, मतलब अलग अलग एलिमेंट के साथ ले लो, मैंने बताया ना कि ये, अ, सी एच जो है बी आर के साथ भी कर रहा है, सी एल के साथ भी रिएक्ट कर सकता है, तो ये दोनों सबके साथ रिएक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर मैं ये वाली रिएक्शन दिखाऊं देखो, तो इसमें भी सेम होगा, राइट। देखो ये सी एल गया, किसके पास लग जाएगा, C H three single C double bond C H two C H three. Chlorine किसके पास लगेगा, डबल बॉन्ड के उस कार्बन में क्लोरीन लगेगा जहां पे हाइड्रोजन कम है। तो दोनों में से कहाँ लगेगा क्लोरीन, ध्यान से देखो कहाँ लग रहा है। अरे यार सिंपल है यार, ये तो सोचने की भी जरूरत नहीं, ये दो हैं, राइट। इसके पास हाइड्रोजन ज्यादा है, इसके पास हाइड्रोजन है ही नहीं, तो किसके पास लग जाएगा, सिंपल टू डिग्री वाले पे जाके। तो क्या बना हमारा, ये वाला हमारा कंपाउंड बन गया। क्लियर है ये बात सबको? देखो इतना सिंपल है मार्कोनिकॉफ्स रूल रिएक्शन, लेकिन जैसे मैं समझा रही हूं, अगर आप सिर्फ वो चीज समझ के और चले जाओगे, घूमोगे फिरोगे एकदम दोस्तों यारों के साथ पार्टी वार्टी करने चले आओगे, फिर दूसरे दिन क्लास जा रहे हो या जो भी होमवर्क कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, नोट नहीं कर रहे हो, बिलीव मी मेरा क्या किसी का नहीं समझ में आने वाला, किसी का। Organic is all and all about, all and all about practice and nothing else. जितने बच्चे ये कहते हैं ना हमारी ऑर्गेनिक वीक है, अरे ट्वेल्थ की ऑर्गेनिक बहुत टफ है, मुझे बिल्कुल नहीं आती है, अरे ट्वेल्थ की ऑर्गेनिक इलेवेंथ नहीं पढ़ा इसलिए नहीं हो पाई, या ये नहीं किया वो नहीं किया, बहाने बनाते हैं। सिर्फ रीजन बच्चों ये होता है कि ऑर्गेनिक में रिएक्शंस होती हैं। आप जब ये ऑर्गेनिक पढ़ते हो इसमें रिएक्शंस होती हैं, और रिएक्शंस आप नोट, नोट करने से पहले ही हार मान जाते हो, तो इसीलिए गलतियां कर बैठते हो। तो रिएक्शन को नोट जरूर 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 करो, इंस्टेड ऑफ किसी को और पे ध्यान देना। कई बच्चे मुझे, अ, मतलब अलग-अलग टाइप के बोलते हैं कि, अ, मैम क्या क्वालिफिकेशन है, क्या ये आपका क्या, अरे यार तुमको क्या जा रहा है बताओ, जो पढ़ा रहे हैं आ रहा है ना, नहीं आ रहा है। मैं कमेंट, ये कमेंट करो क्या करो कि मैम मुझे ये वाला पॉइंट नहीं आया, ये कमेंट मत करो कि मैम आपने क्या पढ़ा आपने क्या नहीं पढ़ा, उससे क्या फर्क पड़ता है। तुमको पढ़ा रहे हैं, तुमसे ज्यादा पढ़े होंगे ना, that's it, that is more than enough for you, ठीक। उसके आगे कोई जरूरत नहीं है जानने की, जानने की जरूरत सिर्फ इस सब चीजों की है कि यार क्या हो रहा है एक्चुअली में। कोई पॉइंट नहीं समझ में आया करे ना, कमेंट क्या करो, देखो रिप्लाई आता है, मैं रिप्लाई जरूर करती हूँ। कमेंट वो करो जो आपके कोर्स में आ रहा है, वो नहीं जो आपके मेरे लिए रिश्ता लेके आ रहे हो या तुम लोग मेरे, मेरे बारे में जानने में लग जाते हो। तो जो आपके कोर्स में आ रहा है उस पर थोड़ा सा ज्यादा फोकस्ड रहा करो, इंस्टेड ऑफ कौन पढ़ा रहा है क्या पढ़ा रहा है ये वो वो ये, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। चलो ठीक है, तो बात समझ में आ गई सबको क्या हो रहा है यहाँ पे। क्लोरीन किस पे जाएगा, जिसके पास हाइड्रोजन कम है, जिसके पास हाइड्रोजन कम है क्लोरीन उसके पास चला जाएगा, जिसके पास हाइड्रोजन ज्यादा है उसके पास हाइड्रोजन चला जाएगा, ठीक। जिसके पास हाइड्रोजन कम है उसके पास क्लोरीन या जो भी हैलोजन है वो चला गया, जिसके पास या नेगेटिव आयन, चलो नेगेटिव आयन समझ लो, नेगेटिव आयन चला गया, और जिसके पास हाइड्रोजन ज्यादा है उसके पास हाइड्रोजन चला गया। दोनों में से आप कोई भी चीज समझ सकते हो, ठीक। तो ये बन गया हमारा कंपाउंड। इसका नाम लिख लेना भाई जल्दी से, नाम जरूर लिख लेना इसका। ये बनेगी इसकी कार्बन कार्बन चेन, राइट। कहीं से भी स्टार्ट कर दो नंबरिंग, वन टू थ्री, क्या है, टू क्लोरो, टू क्लोरो, और टू पे ही क्या लगा है, मिथाइल भी लगा है, बाकी meth eth prop, propene. Double bond टूटा, डबल बॉन्ड ब्रेक हो गई होगा, राइट। डबल बॉन्ड ब्रेक हुआ, डबल बॉन्ड ब्रेक कब होगा, इसमें तो कंफ्यूजन नहीं है भाई। एक पास, एक के पास आ रहा है हाइड्रोजन, एक के पास आ रहा है हैलोजन, ठीक, तो डबल बॉन्ड तो टूटेगा ना, पाई बॉन्ड टूटेगा, पाई बॉन्ड ब्रेक होगा, ठीक। पाई बॉन्ड इजी बॉन्ड होता है, जल्दी टूट जाता है। पाई बॉन्ड ब्रेक हुआ, जाके चीजें लग गई उनके पास, बात यहीं पे खत्म। ये होता है हमारा मार्कोनिकॉफ्स रूल, ठीक है। आई होप सो ये बात आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। You can take this screenshot if you want, ठीक। तो अब आप इसके आगे कोई भी चीज़, कोई भी कंपाउंड ले सकते हो, ठीक है। आप ऐसे चाहो ले लो, सी टू एच फाइव ले लो, बनेगा सेम चीज़, बस आपको उससे कोई मतलब नहीं। यहाँ पे आर से तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा ना एल्काइल वाले से, there is no, uh, kind of change कि अगर आर क्या है क्या नहीं है, चेंज तो आएगा डबल बॉन्ड कहाँ लगा है कहाँ नहीं उस पर, ठीक है। चलो टेक द स्क्रीनशॉट फास्ट, नाम हम लिख दिया उसमें मिथाइल प्रोपीन, ठीक है। आगे बढ़े, चलो मैकेनिज्म जाने इसका कैसा होता है समझो। सबसे पहले क्या हुआ, ये लगा आपका एक एल्काइल ग्रुप बच्चों, ये लगा आपका C H C H two double bond वाला। देखो डबल बॉन्ड, बात सुन लो ध्यान से, इस बात को बहुत ध्यान से समझो, डबल बॉन्ड वाले पे ही जाएगा जब जाएगा। क्या मैम, देखो जो भी मार्कोनिकॉफ्स रूल ने बोला है वो किस पे लग रहा है, डबल बॉन्ड वाले कार्बन पे। अभी भाई जिसके पास हाइड्रोजन ज्यादा है कम है वो बात की बात है, लेकिन डबल बॉन्ड इज मैंडेटरी, ठीक है। तो डबल बॉन्ड लगा हुआ है। अब देखो मैकेनिज्म में सबसे पहले हुआ क्या, ये जो एच बी आर है बच्चों ये ब्रेक होता है आज H plus and B R minus. बहुत बड़ी मैंने बात नहीं बता दी। एच बी आर ब्रेक हुआ, एच सी एल ब्रेक हुआ, H plus C L minus या बी आर माइनस पे। सबसे पहले स्टेप में एच प्लस आता है और अटैक करता है। किस पे अटैक करेगा ये समझो। ये जो डबल बॉन्ड है बच्चों, तो आपने सिग्मा और पाई बॉन्ड पढ़ा होगा, बस मैम यहीं पे रुक जाइए। सिग्मा होता है सिंगल बॉन्ड ही होता है डबल बॉन्ड के साथ, ठीक है। पाई तो इससे भी नहीं मतलब है, पाई बॉन्ड है। अब पाई बॉन्ड टूटेगा तो किस तरफ शिफ्ट होगा, पाई बॉन्ड यहाँ पे ब्रेक होगा, ये बॉन्ड ब्रेक होगा। भाई डबल बॉन्ड कन्वर्ट होता है सिंगल बॉन्ड में इस रिएक्शन में, राइट, तभी तो इसको एडिशन रिएक्शन बोलते हैं। सो दैट इज वाई हमने बोला यहाँ पे ब्रेक हुआ। अब देखो होगा क्या, इस पे आएगा हल्का नेगेटिव चार्ज, इस पे आएगा हल्का नेगेटिव चार्ज, बॉन्ड ब्रेक हुआ, इधर पे H plus आके इधर अटैक कर दिया तुरंत। बात समझ में आ रहे हो? दिमाग के ऊपर से जाएगा अगर कुछ, <laughs> कुछ भी नहीं पता है, बिल्कुल बेसिक भी नहीं पता तो दिमाग के थोड़ा सा ऊपर से जाएगा। मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ कि ना जाए, ना जाए, ठीक है। तो यहाँ पे फिलहाल ऐसा हुआ, सिंपल समझो, H plus जाके मान लो उस पर अटैक किया, चलो और सिंपल एकदम बेसिक मान लो H plus जाके उस पर अटैक किया, ठीक है बेटा। H plus जाके उस पर अटैक किया, कार्बोकैटायन बना वो, कार्बोकैटायन, कार्बोकैटायन पॉजिटिव चार्ज आ रहा है उस पर, कार्बोकैटायन। यहाँ पे आ गया हल्का नेगेटिव चार्ज। अब बात को बहुत ध्यान समझो, कहाँ नेगेटिव होगा कहाँ पॉजिटिव, और ब्रीफ में समझो। ये सब कुछ अगर नहीं समझ में आ रहा तो और ब्रीफ में समझो बात को।
पहले केस में हमने मान लिया, वैसे तो पहला केस ये वाला बनता है, पहला केस ये वाला बनता है, फिर ये वाला बनता है, लेकिन आप किसी भी तरीके से यहाँ पे समझ लो mechanism is not that much that, ठीक। तो यहाँ पे देखो क्या होगा, लेकिन मैकेनिज्म नहीं समझोगे ना तो बेसिक उसके डेप्थ में बात नहीं समझ में आएगी तुमको, ठीक है। सो दिस पर्टिकुलर रिएक्शन हो रही है यहाँ पे, हमने बोला H प्लस, चलो सबसे पहले अटैक किया इस वाले पे, सबसे पहले अटैक किया इस वाले पे, लेकिन एक्चुअली में किस पे कर रहा होगा आपको पता होगा, अगर इलेवेंथ पढ़ी है तो इस पे। एक्चुअली में H प्लस पहले इस पे अटैक करेगा, राइट, पाई बॉन्ड टूटेगा तो इधर साइड शिफ्ट होगा, टू डिग्री स्टेबल होता है as compare to one degree, so that is why जो कार्बोकैटायन होता है, कार्बोकैटायन होता है, अब ये भी बताया मैंने, वो स्टेबल होता है इस तरीके से कि three degree greater than two degree greater than one degree, ठीक है। तो खैर क्या हुआ, यहाँ पे शिफ्ट हो गया। अब यहाँ पे शिफ्ट हुआ, हमने बोला ये चीज बन गई बच्चों, शिफ्ट हुआ, इस पे आएगा पॉजिटिव चार्ज, अगर वहां गया तो इस पे आएगा पॉजिटिव चार्ज, भाई उस पे H प्लस चला गया, उस, उस पे H प्लस चला गया, तो यहाँ पे थोड़ा सा शिफ्ट हुआ, तो क्या होगा, ये पॉजिटिव वाले पे आके नेगेटिव वाला ब्रोमीन लग गया, सिंपल, समझ में आ गई बात, पॉजिटिव वाला यहाँ पे आके लग गया, ठीक है। सेकंड में आप देखोगे कि जब सेकंड कंडीशन, ये हो गया हमारा प्राइमरी कार्बोकैटायन, जो पहले कार्बोकैटायन बन गया वो ये हो गया, ठीक है। अब सेकेंडरी पे आओ, सेकेंडरी पे क्या देखेंगे हम लोग कि जो हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन इस वाले को अटैक किया मान लो सेकंड वाले पे, तो हाइड्रोजन इस वाले पे अटैक करेगा तो क्या होगा, इस पे आएगा हल्का पॉजिटिव चार्ज, इस तरफ, इस तरफ पे आएगा हल्का पॉजिटिव चार्ज, उस टाइम पे उस तरफ जा रहा था, इस टाइम पे इस तरफ आ रहा है पॉजिटिव चार्ज, इस पे पॉजिटिव चार्ज आएगा, देखो ये लगा है ना, देखो सेकंड वाले में पॉजिटिव, ये पॉजिटिव नेगेटिव मैम क्या है, क्या ये बताओ मुझे, पॉजिटिव प्रोटॉन होता है, यस मैम होता है, हाइड्रोजन बोल सकते हैं उसको H प्लस एटम, बिल्कुल बोल सकते हैं, हाइड्रोजन के पास भी एक प्रोटॉन होता है, सो इसीलिए इसको इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन बोलते हैं। इस रिएक्शन का नाम होगा इलेक्ट्रो, या कोई पूछे मैकेनिज्म है तो क्या है, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन, क्या है, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन, ठीक है। तो एक आपका बना प्राइमरी कार्बोकैटायन, एक आपका बना सेकेंडरी कार्बोकैटायन, ठीक है। दोनों में से ज्यादा स्टेबल कौन होगा, तो आपको बता दिया मैंने कि थ्री डिग्री ग्रेटर होता है बच्चों टू डिग्री से, और वो ग्रेटर होता है वन डिग्री से। तो ये एक कॉन्सेप्ट होता है कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी का, ठीक। कब ज्यादा स्टेबल होगा, जब थ्री डिग्री होगा या जब टू डिग्री होगा, फिर वन डिग्री, ठीक। तो यहाँ पे थ्री डिग्री तो कहीं है नहीं, तो टू डिग्री और वन डिग्री, इस रिएक्शन में, पर्टिकुलर रिएक्शन में थ्री डिग्री तो है नहीं, थ्री डिग्री होता तो सबसे पहले वो बनता, वो मेजर प्रोडक्ट बनता, ठीक है। तो अगर हम ध्यान से देखेंगे इस रिएक्शन को तो यहाँ पे होगा क्या, जो पॉजिटिव है उस पर आ जाएगा ब्रोमीन, जो पॉजिटिव उस पर आ जाएगा ब्रोमीन, मैकेनिज्म समझ गए, एक बार उस पर अटैक किया, एक बार इस पर अटैक किया, हाइड्रोजन, फिर ब्रोमीन अटैक करेगा। पहले हाइड्रोजन अटैक करवाया हमने, हाइड्रोजन अटैक किया, ये बना, फिर हमने ब्रोमीन अटैक करो, फिर ब्रोमीन अटैक करता है तो ब्रोमीन चलाता है पॉजिटिव वाले के पास, ब्रोमीन चलाता है पॉजिटिव वाले के पास। क्लियर हो गई बात सबको? ठीक है, तो ये आपका बन गया इस तरीके से, और ये बन गया दूसरा प्रोडक्ट। एक बनेगा माइनर प्रोडक्ट, एक बनेगा मेजर प्रोडक्ट। कौन डिसाइड करेगा? डिग्री डिसाइड करेगी। डिग्री पता है सबको, पक्का पता है? अभी बताया ना डिग्री क्या होता है भाई। आ, कार्बन समझाया शायद मैंने अभी अभी, कार्बन, कार्बन ये है हमारा, ठीक है। कार्बन किस कार्बन से कनेक्ट है, क्या बोल रही है मैम, समझ नहीं आया। देखो ये हमारा कार्बन है ना, ये कार्बन है। हैलोजन जिस कार्बन से कनेक्टेड है वो कितने कार्बन से कनेक्टेड है, हैलोजन जिस कार्बन से कनेक्टेड है वो कितने कार्बन से कनेक्टेड है, ये बताता है डिग्री। अगर हैलोजन जिस कार्बन से कनेक्ट है वो सिर्फ और सिर्फ एक कार्बन से कनेक्ट है, हैलोजन, ये हैलोजन है हमारा, ये जिस कार्बन से कनेक्ट है वो कितने और कार्बन से कनेक्ट है, तो वो बताता है डिग्री। यहाँ तो वन डिग्री है, कोई ये तो नहीं सोच रहा है मैम यहाँ भी आ रहा है तो टू डिग्री, नहीं, ये तो सिर्फ इसी से कनेक्टेड है ना, फिर ये उससे कनेक्ट है, फिर कोई किसी से कनेक्टेड है, वो बात अलग हो गई। ये इससे कनेक्टेड है, that is ये वन डिग्री हो गई। यहाँ पे ध्यान से देखो, हैलोजन जिस कार्बन से कनेक्ट है वो कितने कार्बन से कनेक्ट है, हैलोजन जिस कार्बन से कनेक्ट है वो कितने कार्बन से कनेक्ट है, तो ये दिखा रहा है टू डिग्री, ठीक। तो टू डिग्री वन डिग्री, हमें पता है टू डिग्री स्टेबल होता है as compare to one degree, so इसीलिए ये बनेगा हमारा मेजर प्रोडक्ट, ये बनेगा हमारा माइनर प्रोडक्ट। क्लियर है? अगर एक्सपेरिमेंटली देखते हैं तो वो बनता है फिफ्टी फाइव परसेंट, मेजर वाला फिफ्टी फाइव परसेंट अराउंड होता है, ये अराउंड होता है फोर्टी फाइव परसेंट। मैकेनिज्म क्लियर रखना, पहले H plus ने अटैक किया, तो क्योंकि H plus, H plus को क्या बोलेंगे, एक इलेक्ट्रोफिलिक, ठीक, H plus electron lover, electron से प्यार करने वाला, फिलिक मतलब लवर, तो इलेक्ट्रोफिलिक इलेक्ट्रॉन से प्यार करने वाला, H plus जाएगा जिसके पास इलेक्ट्रॉन कम हो, इलेक्ट्रॉन ज्यादा होंगे, इलेक्ट्रॉन खींच रहे हैं उसको अपनी तरफ, तो H plus पहले उसके पास गया, फिर उसके बाद Br अटैक करेगा, पहले H plus अटैक कर दिया, अब Br अकेले बचा, अब Br अटैक करेगा, या Cl जो भी बोल लो, ठीक है, तो उसने अटैक किया। तो ये पूरा इसका मैकेनिज्म होता है जिसमें थ्री डिग्री, टू डिग्री, वन डिग्री का बहुत बड़ा रोल होता है, ठीक है। अगर ये नहीं समझ में आएगा तो पता नहीं चलेगा क्या बनेगा, ठीक। तो एक होता है मेजर प्रोडक्ट, एक होता है माइनर प्रोडक्ट, कब कौन बनेगा आई होप सो अब आप ये बात समझ गए होंगे। चलो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लो, then we'll move to the next slide. Next, peroxide effect और खराश इफेक्ट। इसको परऑक्साइड इफेक्ट भी बोलते हैं, इसको खराश इफेक्ट भी बोलते हैं, इसको एंटाई मार्कोनिकॉफ्स रूल भी बोलते हैं, ठीक। एक होता है क्लॉकवाइज, एक होता है एंटी क्लॉकवाइज। एंटी क्लॉकवाइज, चलो ठीक, एंटी बोलो चाहे एंटाई बोलो चाहे आंटी बोलो, जो समझ में आए वो बोल लेना, इसमें प्रोनाउंसिएशन मत सही करना, ठीक है। सो, एक होता है क्लॉकवाइज, एक होता है एंटी क्लॉकवाइज, राइट।
क्लॉकवाइज मैम ये होता है, एंटी क्लॉकवाइज ये होता है, मैम ये पढ़ना है, ये नहीं पढ़ना है। बात बता रहे हैं कि क्लॉकवाइज अगर इस डायरेक्शन में है तो एंटी क्लॉकवाइज इस डायरेक्शन में, मतलब दोनों आपस में ऑपोजिट होते हैं। तो अगर मैं बोल रही हूँ मार्कोनिकॉफ्स रूल, फिर मैं बोल रही हूँ एंटी मार्कोनिकॉफ्स रूल, तो दोनों आपस में क्या होंगे, ऑपोजिट होंगे। जो आपने मार्कोनिकॉफ्स रूल में पढ़ा है उसको एकदम पलट दो, वो हो जाएगा एंटी मार्कोनिकॉफ्स रूल। लेकिन यहाँ पे कंडीशन होती है, वहां पे मैंने बोला ना ये बात कि वो, अ, क्लोरीन में भी यूज हो रहा है, वो ब्रोमीन में भी यूज हो रहा है, ये नहीं होता, ये सिर्फ और सिर्फ ब्रोमीन में यूज होगा। क्लियर है बात को समझो। अब ये क्या होता है, वहां पे मैंने बोला था ना, वहां पे क्या बोलते हैं याद कर लो भाई, <laughs> मैम बस यही याद हो गया है। कार्बन के उसके, अ, हैलोजन उस कार्बन के पास जाएगा जहां पे हाइड्रोजन कम है, यहाँ पे जस्ट उल्टा, हैलोजन उस कार्बन के पास जाएगा जहां पे हाइड्रोजन ज्यादा है। समझो, in the presence of peroxide such as benzyl oxide, अगर आपने एक परऑक्साइड का यूज कर लिया, ठीक, इसलिए इसको परऑक्साइड इफेक्ट भी बोलते हैं। एक परऑक्साइड यूज कर लिया जैसे कि C six H five C O O whole twice, C six H five C O O whole twice, जिसका नाम होता है बेंजोइल, बेंजोइल परऑक्साइड। इसका स्ट्रक्चर पता है आपको, एक बेंजीन लगा होता है, उसके बाद दूसरा बेंजीन लगा होता है, बता दूं, जरूरत नहीं है वैसे। एक बेंजीन लगा होगा यहाँ पे C six H six something, दूसरा बेंजीन लगा होगा, दोनों में सी ओ ओ कनेक्टेड होंगे, तो एक ऐसे टाइप का स्ट्रक्चर बन जाएगा, जरूरत नहीं है यहाँ पे, नॉर्मल समझो, ठीक है। So in the presence of any peroxide, that is यहाँ पे हमने ले लिया बेंजोइल परऑक्साइड, ठीक है। The addition of H B R only, not H C L और एच आई, देखो लिखा हुआ है, बात मानो याद कर लेना। In the presence of H B R, in the addition of H B R, not H C L, not H I, that is anti Markovnikov's rule जब हम पढ़ेंगे या हम खराश इफेक्ट इसको बोलते हैं, ये जब पढ़ेंगे तो क्या याद रखेंगे कि यहाँ पे ये स्पेसिफाई कर देते हैं कि सिर्फ और सिर्फ भाई ब्रोमीन में लगाना है। भाई बात सुन लो, मार्कोनिकॉफ्स रूल सब में लग सकता है, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ ब्रोमीन वाले में लगाना है। अब हमें बात समझ में आ गई, हमें नहीं इधर उधर ध्यान देना है कि और क्या इसमें यूज होगा, तो ये और सिंपल है। So takes the place against the Markovnikov's rule and hence it is also known as anti Markovnikov's rule, ठीक, इसीलिए बोलते हैं against the Markovnikov's rule work करता है। Thus the presence of peroxide Br goes to the carbon atom of the double bond which has more number of hydrogen bond. तो पहले ये एक्सप्लेन कर दिया तब समझ गए होगे, मेरे ख्याल से कोई कंफ्यूजन नहीं होगी, राइट। उसके पास जाएगा हमारा हैलोजन जिसके पास हाइड्रोजन कम है, समझ गया ना। मार्कोनिकॉफ्स ने जो बोला इन्होंने जस्ट उल्टा बोल दिया, लेकिन जब उल्टा बोला इस रूल ने तो क्या स्पेसिफाई किया, सिर्फ और सिर्फ ब्रोमीन में लगेगा, परऑक्साइड के प्रेजेंस में लगेगा, तो इसीलिए इसको बोलते हैं anti Markovnikov's rule, peroxide effect या फिर खराश इफेक्ट, <clears throat> गले में खराश। ओके चलो इसका स्क्रीनशॉट लेना जल्दी से, लो, ले लिया। ओके, एंटी मार्कोनिकॉफ्स रूल या परऑक्साइड रूल जरा समझो यहाँ पे, C H three C H C H two, ठीक, परऑक्साइड दिया हुआ है। अब बहुत बच्चे यहाँ पे ये बोल देते हैं, अरे मैम ये सब हटाइए, जब रिएक्शन आ जाती है तब हम कंफ्यूज हो जाते हैं, यहाँ तो हमको याद हो जाता है। बोलते हो ना, एक दो बच्चे तो ऐसे होंगे जो ये बात जरूर सोचते हैं कि अरे यार हमको अभी तो रिएक्शन याद हो गई है, बट जब ये रिएक्शन बोर्ड में आएगी या जब ये रिएक्शन मेरे एग्जाम में आएगी मैम हम भूल जाएंगे इस रिएक्शन को। कैसे भूल जाओगे, बात को समझो। स्पेसिफाई किया ना, परऑक्साइड लगा हुआ है, स्पेसिफाई किया है ना उसने, लिखा हुआ है, ठीक। C six H five C O O whole twice, मान लो ये लगा हुआ है। अभी क्या दिक्कत है, परऑक्साइड लगा दिया, हम समझ गए क्या है, anti Markovnikov's rule, anti Markovnikov's rule, ठीक है। तो ये है भाई एच बी आर ब्रेक होगा H plus B R minus में, बी आर माइनस किसके पास जाएगा, इस पे, ना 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 ना, इस पे जाता जब हमारा मार्कोनिकॉफ्स रूल होता। अभी किस पे जाएगा, तो आप बोलोगे अभी जाएगा इस पे। बचा हुआ हाइड्रोजन किस पे जाएगा, तो यार हाइड्रोजन चला जाएगा इस पे। अब देखो ये चीज यहाँ पे समझ लो, जिसको पहले वाले में समझ नहीं आई वो फिर से ये बात समझ लो। हमने बोला C H three C double bond break होगा, डबल बॉन्ड ब्रेक होगा, एक बॉन्ड बचेगा केवल, ठीक। डबल बॉन्ड ब्रेक हुआ, एक बॉन्ड बचा, बचा सी एच टू, ठीक, क्लियर है ये बात, सी एच टू। अब ये जो बी आर है ये आएगा, एडिशन रिएक्शन होती है, एडिशन रिएक्शन यहाँ पे भी होती है, ठीक है। अब फ्री रेडिकल, फ्री रेडिकल होगा यहाँ पे मैकेनिज्म, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म। यहाँ पे कौन सा मैकेनिज्म लगता है, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म, ठीक, लिखा नहीं है अभी लिख देंगे आगे हम। तो बी आर जाएगा और आ जाएगा जिसके पास हाइड्रोजन ज्यादा है, तो यहां से, यहां से यहीं पे लगा दो, चलो अच्छा, यहाँ पे आ जाएगा एक बी आर, ऊपर लगा सकते हो आप, क्या आ गया, एक बी आर आ गया। अब मैम हाइड्रोजन कहाँ जाएगा, हाइड्रोजन बच्चों यहाँ आएगा, इसकी तरफ हाइड्रोजन आएगा, एक हाइड्रोजन यहाँ ऑलरेडी था, एक हाइड्रोजन और आ गया सी एच टू। चेक कर लिया करो जब आपको, अगर बहुत से बच्चे ये भी कहते हैं, जैसे हम लोग, अ, जब आप ऑफलाइन पढ़ाते हो ना, आप बहुत चीज़ें समझते हो, आप नहीं टीचर्स, जब टीचर्स ऑफलाइन पढ़ाते हैं वो बहुत चीज़ें समझते हैं। जैसे हम पढ़ा रहे हैं तो हमने बच्चों को देखा है ये करते हुए कि कुछ बच्चे होते हैं उनको ये कंफ्यूजन होती है यार C H three, C H two, C H two या C H two, C H three, कहाँ ये एच की क्या वैलेंसी है। यार कार्बन होता है टेट्रावैलेंट, टेट्रावैलेंसी आपको फिल करनी है, चार वैलेंसी, यानी कि देखो एक कार्बन तीन हाइड्रोजन लगे हैं, तीन वैलेंसी फिल है, लेकिन एक बॉन्ड लग गया तो चार वैलेंसी फिल हो गया, ये वाला पूरा कंप्लीटली फिल है। इस पे आओ, एक कार्बन दो बॉन्ड, दो बॉन्ड यहाँ, एक बॉन्ड यहाँ, तीन बॉन्ड, यानी कि तीन वैलेंसी फिल है, एक हाइड्रोजन लग गया, चार फिल। जब आपने बॉन्ड हटाया, आप बॉन्ड हटाओगे तो आप ध्यान देना, बॉन्ड हटा एक बॉन्ड लगा, तो अब कार्बन के पास दो बॉन्ड है, कितने हाइड्रोजन चाहिए होंगे, तो यार चार वैलेंसी होती है, दो बॉन्ड यूज हो गए तो कितने बचे, दो, तो दो हाइड्रोजन लग गए। सी एच टू वाला ध्यान दो, ये वाला सी एच टू, दो हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, राइट, दो वैलेंसी बची, एक बॉन्ड, दो बॉन्ड, चार। तो इस तरीके से प्रोडक्ट को बनाया जाता है, ठीक है। चलो जिसको आता था वेरी गुड, मेजर प्रोडक्ट बन गया ये। अब यहाँ पे माइनर प्रोडक्ट क्या बनेगा, तो यहाँ पे माइनर प्रोडक्ट वो बनेगा जो वहां पे मेजर बना था। टू डिग्री वाला यहाँ पे माइनर हो जाएगा, टू डिग्री वाला यहाँ पे माइनर हो जाएगा।
समझ गए, डिफरेंस समझ गए। यहाँ पे एक परऑक्साइड यूज कर रहे हैं, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एच बी आर यूज होगा और कोई नहीं यूज हो सकता। एंटी मार्कोनिकॉफ्स रूल, चलो ले लो फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो, एंटी मार्कोनिकॉफ्स रूल, ठीक है। मार्कोनिकॉफ्स रूल कैसी रिएक्शन देता है, तो आप बोलोगे electrophilic addition reaction, electrophilic addition reaction जो मैंने आपको बताया, जो भी वहां पे रिएक्शन होती थी वहां पे पॉजिटिव चार्ज आता है एंड सो ऑन। ये कैसी होगी, फ्री रेडिकल एडिशन रिएक्शन। परऑक्साइड वाली कैसी होगी, फ्री रेडिकल और एडिशन रिएक्शन, ठीक है। दोनों चीजें समझ गए, चलो लिख लो इसको भी जल्दी से, then we'll move to the next thing. Okay चलो नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं। नेक्स्ट स्लाइड है बच्चों by halide exchange Finkelstein reaction. कैसी रिएक्शन है, फिंकलस्टीन रिएक्शन। नाउ अगेन अब नोट कॉपी पेन फटाफट निकाल लिया करो, रख तो नहीं दिया था इतनी देर में, ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, बाकी का हम लोग खुद से देख लेंगे, राइट। तो ये भी इंपॉर्टेंट उतना ही है। चलो ध्यान से तो समझो यहाँ पे बात क्या हो रही है। फिंकलस्टीन रिएक्शन की जब हम बात करते हैं बच्चों, तो इसमें सोडियम आयोडाइड लेते हैं, ठीक, बताएंगे क्या सिर्फ यही लेते हैं या और कुछ भी लेंगे तो क्या होगा, सब कुछ बताएंगे। पेशेंस, पेशेंस रखो बस, फास्ट मोड पे लगा के देखो भले ही, लेकिन पेशेंस रखना, क्योंकि धीरे धीरे ही सारी बातें समझ में, मैं एकदम से बता दूं इसमें ये होता है तो ये वाली बातें जो गई ना, तो इतना जो डिफरेंस आएगा ना सिर्फ वो रहेगा, फिर वहां सीधा इंसान नीचे टपकेगा। ठीक है मैम, टाइम वेस्ट कर रहा ना मैं, चलो ठीक है नहीं करूंगी। नाउ अगर हमें, अच्छा अब एक चीज़ याद रखना है, यहाँ पे मैंने कुछ लिखा हुआ था अभी अभी, यहाँ पे अगर हम आते हैं, क्या बनाता है ये फिंकलस्टीन रिएक्शन मैम बनाता है एल्काइल आयोडाइड। बस यहीं पे समझ, समझ जाओ कि क्या हो सकता है। अब एन ए बी आर बनेगा, सोचो एन ए बी आर ले सकते हैं, नहीं। एन ए सी एल ले सकते हैं, नहीं, क्योंकि हमें बनाना है सिर्फ और सिर्फ alkyl iodide. This method is exclusively useful, exclusively method used for preparation of, used, used for preparation of alkyl iodide. सबसे ज्यादा, अब अगर आप ब्रोमीन वगैरह ले लोगे तो वो फिंकलस्टीन नहीं कहलाएगा। फिंकलस्टीन कब कहलाएगा, जब एल्काइल आयोडाइड वाली प्रिपरेशन होगी, ठीक है। चलो वापस आते हैं। So alkyl iodides are prepared using this method, ठीक, इससे हम एल्काइल आयोडाइड बना सकते हैं। द क्लोरो और bromo alkane is heated with N A I in acetone और मिथेनॉल। हम कोई भी क्लोरो या ब्रोमो, अब, अब बात को फिर से समझो मैम, आप तो कह रही हैं सिर्फ आयोडाइड, फिर कंफ्यूज हुए बेटा, मैं इसकी बात कर रही हूँ, एन ए आई में N A C L, N A B R नहीं होगा, ठीक है, उसकी बात करो उसमें हो सकता है, ठीक है। तो ये बोलते हैं कि अगर आपको, आपको कोई भी एक रिएक्शन से, पर्टिकुलर रिएक्शन से अपना, हमें मोटिव से नहीं भटकना है। हमारा मोटिव क्या है इस वाले टॉपिक में कि हमें निकालना है हेलो एल्केन, एल्काइल हैलाइड बाहर निकालना है, तो हमें मोटिव याद रखना है अपना, ठीक है। यहाँ पे एन ए आई है, आर बी आर है, है, समझ गए होगे आप लोग भी। हमने क्या किया, हमने यहाँ पे लगाया फिंकलस्टीन रिएक्शन। फिंकलस्टीन रिएक्शन ये कहते हैं, ये कहती है कि अगर आपने कोई पर्टिकुलर रिएक्शन लिखी हुई है तो उसमें ये जो नेगेटिव वाला है ये जाके, भाई अब होता क्या है, आर के पास एक नेगेटिव आएगा, सिंपल सी बात है, आर बी आर है, बी आर यहाँ आ जाएगा, तो ये आई वाला चला जाएगा आर के पास, बी आर वाला चला जाएगा एन ए के पास, तो एन ए बी आर के प्रेसिपिटेट मिल जाते हैं और आर आई मिल जाता है एल्काइल वाला। चलो जो लोग नहीं समझे वो लोग यहाँ पे समझे। मान लो फिंकलस्टीन रिएक्शन की बात कर रही हूँ मैं, ठीक है। मान लो मेरे पास एक, अ, कंपाउंड ले लो, चलो C H three C H two and साथ में इसके लगा दो, क्या लगा दे, ब्रोमीन लगा दे, चलो ब्रोमीन ही लगाते हैं, एंड साथ में ले लो सोडियम आयोडाइड। सोडियम आयोडाइड कौन सी रिएक्शन है, फिंकलस्टीन रिएक्शन है। अच्छा अच्छा, कुछ बच्चे ये तो नहीं सोच रहे हैं कि मैम ये कैसे बना, ये कैसे बना यार, यहाँ तो हैलोजिनेशन किया गया है। ध्यान से देखो, इतने में हैलोजन लगा हुआ है, दैट इज तो हैलोजिनेशन किया गया है, ये तो सिंपल बना हुआ है ये रिएक्शन। क्योंकि कभी-कभी जब कन्वर्जन्स आते हैं तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार ये तो हमने पढ़े ही नहीं, हमें यहाँ से अब डायरेक्ट बनाना है कुछ ऐसा। बहुत आसान होता है। देखो इसमें हमने ब्रोमीन ऐड किया हुआ है पहले तो, सबसे पहला काम, फिर उसके बाद हमने सोडियम आयोडाइड के साथ रिएक्ट करा है। अभी आपको कन्वर्जन में बोलेगा ना, अब कन्वर्जन में आपको बनाना है, अ, आयोडाइड वाला, एल्काइल आयोडाइड, तो बस आंख बंद करके, पहले का कुछ भी हो, आंख बंद करके एक सेकंड का पॉज लो, एक सेकंड में दिमाग मारना चाहिए। पहली वाली मेरी स्लाइड फिंकलस्टीन अल्काइल आयोडाइड बनाता है, वो पहली वाली जो स्लाइड है ना, बड़ी इंपॉर्टेंस है उसका, समझोगे अभी आगे जाके। तो आपको याद रखना है अल्काइल आयोडाइड बनाता है भाई फिंकलस्टीन, बात खत्म। Finkelstein alkyl iodide, Finkelstein alkyl iodide. Okay, आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पे। अब हमने देखा कि भाई ये जो आई है उठ के यहाँ आ जाएगा, ये जो बी आर है उठ के यहाँ आ जाएगा। अब ये बेसिक रिएक्शंस है, ठीक है। तो क्या बनेगा, बनेगा C H three C H two और क्या बोलते हैं इसको, सी टू एच फाइव, ठीक, इथाइल वाला अल्काइल है, ठीक है। साथ में क्या आएगा इसके, आई, आयोडाइड लग गया ना आई, ठीक। एंड साथ में क्या बनेगा, नीचे लगा दूं प्लस एन ए बी आर का प्रेसिपिटेट। चलो अब बताओ मुझे इसमें कोई कंफ्यूजन आई? फिंकलस्टीन रिएक्शन लिख के रट लो, लिख के याद करो, लिख के समझो, तभी याद होगा। बार बार हर स्लाइड में मेरे मुंह से बात निकल जा रही है क्योंकि नहीं लिखते हैं बच्चे और फिर बोलते हैं कि हमें इसका नहीं आया, हम उसका नहीं आया। नहीं लिखोगे किसी का नहीं आएगा बेटा, तो आपको लिख के ही याद करना है। फिंकलस्टीन रिएक्शन क्या बनाता है? For exclusively use for the preparation of alkyl iodide, exclusively use for the preparation of alkyl iodide. इसी में अभी मैं आपको लगा के दे दूं C H three C H two जो लगाया है इसकी जगह अगर मैं लगा दूं, सी एच थ्री केवल, केवल मिथाइल लगा दूं तो भी सेम बनेगा, सी एच टू हटा देना यहाँ से, राइट। मैं मिथाइल लगा दूं, C H three C H three B R साथ में एन ए आई, चलो यहाँ पे सी एल लगा लो बल्कि, ठीक, सी एल साथ में ल-, क्या बनेगा भाई, C H three I alkyl iodide, ठीक, साथ में एन ए सी एल, ठीक, तो ये बन जाएगा। नोट कर लो इसको, पहले इसको नोट करो जल्दी से, ठीक है। ये रिएक्शन, जब जब आप रिएक्शन याद करो, मैं आपको, आपको एक बात और याद कराऊं, एक बात और समझाऊं, जब भी आप रिएक्शन याद करो C H three C H two, ये सब बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड कॉपी में लिखोगे ना जब भी रिएक्शन, तो और कॉम्प्लिकेशंस होती जाती हैं, अरे यार नहीं आ रहा है। सिंपल ये लिखो आर एक्स, आर एक्स है, साथ में एन ए आई है, तो ये क्या बनेगा, एन ए एक्स बन जाएगा, आर आई बन जाएगा, ठीक। तो ऐसे सिंपल रिएक्शंस लिखा करो सिंपल वर्ड्स में, that is more easy for you, it will become more easy. चलो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो इसका। क्लोरीन ब्रोमीन कोई भी हो सकता है, क्लोरीन ब्रोमीन, फ्लोरीन मत लेना, फ्लोरीन बताते हैं, ये क्लोरीनेशन हो रहा है ना, फ्लोरीन में मैं बताऊंगी, फ्लोरीन मत यूज करना कभी भी, ठीक है। कर लिया यूज, ओके हो गया, आगे बढ़े। अच्छा एक सेकेंड, एक सेकेंड, हाँ ये हो गया ना, चलो इसका, इसका लो स्क्रीनशॉट, इसका स्क्रीनशॉट भी ले लो, राइट, और इस पर लिख भी लो acetone, right, in the presence of acetone. Acetone जानते हो? हाउ आई सेड ना, एसीटोन जानते हो? नहीं जानते होगे लगता है। Ketone, acetone is basically ketone वाला ग्रुप, ठीक। कीटोन जानते हो? नो मैम। सी ऐसे वाला ओ लगा हो एंड देन यहाँ पे सी, यहाँ पे सी। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं मान ले रही हूँ, चलो C H three C H three, so this is ketone, ठीक, कीटोन वाला, तो एसीटोन, कोई भी एक एसीटोन होना चाहिए। फिंकलस्टीन रिएक्शन में एसीटोन है। फिंकलस्टीन रिएक्शन मैम याद कैसे करें? याद करना है आपको, आर, एक तो एल्काइल है आपका, एल्काइल के साथ ब्रोमीन या क्लोरीन हो सकता है, ठीक, ब्रैकेट में लिखते जाना ब्रोमीन या क्लोरीन हो सकता है, तो एल्काइल ब्रोमीन क्लोरीन ले लिया। ऐड किया हमने इसमें सोडियम आयोडाइड, क्या ऐड किया? सोडियम आयोडाइड। किसकी प्रेजेंस में? सॉल्वेंट कौन है यहाँ पे? एसीटोन, जो एरो के ऊपर लिख रहे हैं दैट इज सॉल्वेंट, तो सॉल्वेंट कौन है? एसीटोन। एसीटोन हमने यूज किया तो हमें मिलेगा दो चीजें, एक तो हमें मिल गया भाई ये जो आर है हमारा ये लग जाएगा आई के साथ, क्योंकि Finkelstein reaction is exclusively method used for the preparation of alkyl iodide, ठीक, तो आयोडीन वहां लग गया, बची हुई जगह पे जो, जो भी चीज बची वो लिख दिया, उसका प्रेसिपिटेट बन जाता है, लिखा है मैं, ये देखो आपका ये बन गया प्रेसिपिटेट इसका, तो ये नीचे बैठ जाएंगे, सिंपल। चलो मेरे ख्याल से आप लोग ये समझ गए होंगे, बहुत आसान रिएक्शंस होती हैं, इसमें बहुत ज्यादा कुछ ऐसा नहीं होता कि आपको नहीं आएगा, ठीक है, ठीक है। और आपको ये पता ही होगा क्लोरीन जो होता है, फिर ऊपर से नीचे आओगे तो और कम होती जाती है उसकी rate, chlorine is greater than bromine, chlorine bromine fluorine iodine, ठीक, chlorine fluorine bromine iodine, sorry, ठीक, तो ये होता है। तो अगर आपको ब्रोमीन बने, वैसे तो मेन ये यहीं पे है, बी आर आप ले लो, सी एल ले लो, दोनों सही है, ठीक है। चलो स्क्रीनशॉट ले लो फिलहाल तो, सबने स्क्रीनशॉट ले लिया? ओके, नेक्स्ट फ्लोरिनेशन। क्लोरिनेशन समझ गए, fluorination, no this is very important. अभी जो फ्लोरिनेशन में आप स्वार्ट्स रिएक्शन आएगी आपकी, क्या क्या पढ़ लिया हम लोगों ने अभी तक, ये भी समझते हैं चलो साथ में। हम लोगों ने अपना मार्कोनिकॉफ्स रूल पढ़ लिया, हम लोगों ने खराश इफेक्ट पढ़ लिया, हम लोगों ने फिंकलस्टीन रिएक्शन पढ़ लिया। अब हम लोग स्वार्ट्स रिएक्शन के पास आएंगे। किसके लिए होती है? एल्काइल फ्लोराइड के लिए। क्यों इंपॉर्टेंट है ये मैम, क्यों आप इंपॉर्टेंट समझा रही हैं इसका? अ, अ, हम्म, इंपॉर्टेंस बच्चों इसलिए समझा रहे हैं क्योंकि फ्लोरिनेशन होता नहीं है बहुत कहीं। डायरेक्ट मेथड फ्लोरीन का सिर्फ और सिर्फ स्वार्ट्स रिएक्शन होता है, मतलब फ्लोरीन लग ही नहीं सकता किसी और तरीके से। सोचो आप कुछ भी कर लो, फ्लोरीन ऐसे ही नहीं लग सकता। क्या रीजन है मैम? बहुत ज़्यादा एक्सप्लोजिव रिएक्शन देता है फ्लोरीन, बहुत एक्सप्लोजिव। कोई आ, मेरा या आपका या कोई आ, कोई ऐसी बहुत छोटी सी बात नहीं है कि हमने इसे उठा के फ्लोरीन लगा दिया। एक्सप्लोजिव रिएक्शन होती है, सब कुछ खराब कर सकता है। समझो इस बात को यहाँ पे, ठीक है। यहाँ समझना, कौन सा कलर? येलो। चलो, fluorination of hydrocarbon with pure fluorine, अगर हम प्योर, प्योर फ्लोरीन ले लेते हैं, gas is an explosive reaction. कैसी रिएक्शन है? बहुत ज्यादा एक्सप्लोसिव रिएक्शन, सब कुछ खराब कर देगी, बॉम्ब ब्लास्ट हो जाएगा पूरा। So it is partly due to the low bond dissociation energy of F two molecule. आपको बहुत ज्यादा नहीं जानना है, बेसिक बेसिक बातें जानो क्यों होता है ये। एक्चुअली में इसलिए हो रहा होता है क्योंकि जो बॉन्ड ब्रेक होता है, जो भी बॉन्ड ब्रेक होता है due to low bond dissociation energy, उसकी वजह से एफ टू मॉलिक्यूल जब टूटेगा कुछ इतनी एनर्जी निकलती है। एक तो इस, एक तो ये रीजन हो गया, और क्या रीजन है? Due to the highly exothermic termination step, बहुत ज्यादा एक्सप्लोथर्मिक, एक्सोथर्मिक, सॉरी एक्सोथर्मिक जानते हो, जिसमें हीट रिलीज होती है, ठीक, तो बहुत ज्यादा एक्सोथर्मिक टर्मिनेशन स्टेप होता है, बहुत ज्यादा हीट निकल सकती है, तो इसीलिए, ठीक है। सो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आर प्लस एफ मैंने डायरेक्ट कर दिया तो आर एफ बना, तो क्या होगा, the energy release in this step is around four four seven point seven kilo joule per mole, not joule, kilo joule per mole. सोचो इतनी एनर्जी, बहुत एनर्जी हो गई है। This energy is larger than energy required to break carbon carbon bond. सोचो कार्बन कार्बन के बीच का बॉन्ड तोड़ना इतना आसान नहीं है, लेकिन ये इतनी एनर्जी है कि आसानी से कार्बन कार्बन का बॉन्ड टूटेगा, जिसको चाहिए होता है three forty seven point three kilo joule mole, ठीक। However, direct fluorination of hydrocarbons may be done by dilution of F2 with an unreactive gas such as N2 or argon. या तो भाई डाइल्यूशन करो, इतना हद तक डाइल्यूशन कर दो कि उसमें दो चार परसेंट फ्लोरीन रह जाए। डाइल्यूशन समझते हो ना, एड, मतलब उसका मिलावट कर दो किसी में, ठीक, और उसमें एक दो परसेंट फ्लोरीन है, फिर उसके बाद यूज कर रहे हैं, या तो ये कर लो, या तो फिर, या तो फिर स्वार्ट्स रिएक्शन।
स्वार्ट्स रिएक्शन क्या होती है जानो, ये बात समझ गए ना। फ्लोरिनेशन, क्या फ्लोरिनेशन कर, आपने फ्लोरिनेशन की कोई रिएक्शन नहीं पढ़ी होगी, आप नहीं पढ़ सकते, होती नहीं है फ्लोरिनेशन की, यहाँ पे कोई रिएक्शन नहीं होती अल्काइल के साथ, राइट। समझ गए बात को, क्यों नहीं होती, एक्सप्लोसिव रिएक्शन होती है, ठीक है। दो चीज़ों की वजह से होती है, एक तो या तो bond, low bond dissociation energy जो है, या तो फिर एक्सोथर्मिक स्टेप लग जाता है, ठीक है। चलो आगे बढ़े, चलो स्वार्ट्स रिएक्शन, ठीक है। So what is, why Swarts reaction is being done? So it is because a better method for the preparation of fluoro compounds is indirect method. घी सीधी उंगली से नहीं निकल रहा, हमें उंगली टेढ़ी करके निकालना पड़ रहा है घी को, तो डायरेक्ट मेथड नहीं, हम इनडायरेक्ट मेथड लगा रहे हैं। इनडायरेक्ट मेथड का नाम होता है स्वार्ट्स रिएक्शन। एक्चुअली मैंने स्टार्टिंग में बताया हेलो एरीन्स में भी बहुत अच्छे से काम आने वाला है, तो यहाँ पे बेसिक जान लो इसका, ठीक है। The chloro और bromo alkanes are heated with inorganic fluoride such as AsF3, such as SbF3, such as COF3, such as AgF, H2, HGF, Hg2F2, etcetera. ठीक है, बेटर यील्ड करना है, बेटर चाहिए हमें एक, अ, फ्लोराइड किसी भी हाइड्रोकार्बन का, तो हम क्या करेंगे उसको, उसको इन सब के साथ रिएक्ट करवाएँगे, ठीक है। या तो आप, आप यहाँ पे मैं AgF से समझा दूँगी, Hg2F2 से समझा दूँगी, आप किससे भी समझ सकते हो, ठीक है। ये मैंने ले लिया AgF, तो मैंने क्या किया, RBr लिया, सिंपल अपना एल्काइल ब्रोमाइड लिया, उसमें क्या लगा दिया, AgF लगा दिया, ठीक। कुछ भी लगा सकते हैं इन सब में से, कोई भी चीज़ यूज कर सकते हैं। AgF लगा दिया तो ये F तो जाके लग जाएगा R के पास। स्वार्ट्स रिएक्शन किसके लिए होता है, exclusive method for the preparation of alkyl fluoride. Swarts reaction exclusively used for the preparation of, या exclusive method used for the preparation of alkyl fluorides, ठीक है, लग गया जाके, तो RF बन गया, AgBr का हमें प्रेसिपिटेट मिल गया। So this reaction is called Swarts reaction. Is this thing clear? देख लो अच्छे से, समझ में आ रहा है। RBr है, साथ में AgF ले लिया हमने, क्या बनेगा, RF बनेगा, AgBr बनेगा। बना के दिखा दूँ आगे, चलो। हम्म, एक तो हमारे पास रिएक्शन लिख लो पहले तो, RF है, साथ में है, एक second, RBr, RBr है, साथ में है AgF, क्या बनाएगा, क्या बनाएगा, RF plus AgBr, ठीक है। ये चीज हमने नोट कर ली। एक सेकेंड, हम्म, Hg2F2 भी ले सकते हैं हम लोग अभी यहाँ पे, क्योंकि मैं दो तरीके से, कोई भी दो मैं बता दे रही हूँ, बाकी आप समझ जाओगे। चलो चलो तो आर क्या है, मान लो लेते हैं, क्या ले लें, क्या ले लें, सी एच थ्री ले लें, C H three B R, साथ मैंने लिया ए जी एफ, क्या बना देगा, बनाएगा सी एच थ्री एफ बनाएगा, देखो फिल है कार्बन की सारी वैलेंसीज, साथ में बनाएगा ए जी बी आर का प्रेसिपिटेट पी पी टी। और कोई ले C two H five B R, साथ में ले लो A G F, C two H five F, साथ में बनेगा ए जी बी आर प्रेसिपिटेट। और कोई ले, क्या ले ले बताओ, C two H five B R, साथ में ले लो सी एल ले ले, सी एल ले लेते हैं, साथ में ले लेते हैं H G two F two. क्या नाम है इसका, H G two F two, this is mercurous fluoride, mercurous fluoride क्या बनाएगा, सी टू एच फाइव। अब this C two H five can be written as C H three C H two, ठीक है, you can write it as C H three C H two, C H three C H two, ठीक है। क्या लग जाएगा, फ्लोरीन लग जाएगा। और क्या है, H G two C L two precipitate form, ठीक है। बात समझ में आई? और कुछ है, हम्म, बस इतना नोट कर लो, बहुत ज़्यादा है, बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। क्या है, Swarts reaction, this is Swarts reaction. Swarts reaction is for the preparation of, किसके लिए होता है, होता है सिर्फ और सिर्फ प्रिपरेशन ऑफ एल्काइल फ्लोराइड, ठीक है। नोट करो फटाफट। स्क्रीनशॉट मैं हट जाती हूँ क्योंकि ठीक है कई बार हो जाता है कि आपसे कोई चीज़ छूट गई, कोई चीज़ नहीं हो पाई, तो इसलिए मैं हट जाती हूँ, लेकिन कोशिश किया करो स्क्रीनशॉट की ज़रूरत ना पड़े। आप ये सारी चीज़ें खुद से ही कर रहे हो तभी आपको आएगा। अब आप सोच रहे हो कि मैम अब बस, अब बस बस करिए लिखना लिखना, ये सोच सोच के तो हमने कुछ ज़्यादा ही लिख लिया है। चलो ठीक है, समझ गए ना, इसका स्क्रीनशॉट लेना लो जल्दी से। क्या क्या लग सकता है, A S F three, S B F three, C O F three, A G F, H G two F two, ठीक। स्वार्ट्स रिएक्शन क्लियर है, नोट करो जल्दी से, नोट करो। अच्छा चलो नोट कर लिया सबने, okay. Moving on to the next slide.
क्या है? Hunsdiecker reaction. Hunsdiecker reaction क्या कहता है? इसका भी खैर बहुत बड़ा मैकेनिज्म होता है, आपको नहीं जरूरत है बहुत ज्यादा जानने की, सिंपल जानो। ये सिंपली बोलता है कि आपको सिल्वर सॉल्ट, कोई भी सिल्वर सॉल्ट लो, the silver salts of monocarboxylic acids are heated with B R two in carbon tetrachloride. क्या करना है पता है? ये भी लिख लिया करो, एक कॉपी में आप नोट्स बनाओ, एक कॉपी में रिएक्शंस लिखो, ठीक, बहुत अच्छे से याद होगा। मानो मेरी बात को, माना करो कभी-कभी, कभी-कभी मेरी बातों को माना करो, क्योंकि जो बातें मैं आपको बताऊंगी ना लिखने के लिए, मैं हर बार नहीं बोलती, मैं हर बार नहीं बोलती कि बेटा पूरी पीपीटी छाप लो मेरी, नहीं मत छापो। मैं तो पीपीटी बनाती हूँ ताकि आपकी बुक का ISC में ना, जब मैं कभी यूट्यूब वगैरह देखती हूँ, ISC का पूरा सिलेबस मेरे ख्याल से शायद ही कोई है जिसने किया है, शायद हो सकता है, मतलब मैं जानती नहीं होंगी, क्योंकि जितना मैं जानती हूँ एनसीईआरटी, एनसीईआरटी, एनसीईआरटी चली आ रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं यार, एनसीईआरटी बहुत अच्छी होती है, ऐसा नहीं है। बल्कि आप जब अपने कई ISC की बुक्स में लिखा रहता है कंप्लीट एनसीईआरटी यहाँ पे है इस बुक में, ठीक, अच्छी अच्छी बुक्स में ये भी लिखा रहता है कि कंप्लीट, कंप्लीट एनसीईआरटी भी इसी में है, आपको कोई ज़रूरत नहीं है ये सोचने की कि आप एनसीईआरटी पढ़ रहे हो या नहीं। बिल्कुल एनसीईआरटी इज वेरी गुड, बहुत अच्छी बुक होती है, पूरा पॉइंट वाइज हर चीज़ें दी रहती है, वेरी ग्रेट। लेकिन बच्चा कंफ्यूज होता है ना ISC, यार उसका मन है हम ISC में फिर हैं क्यों, हमने ISC में एडमिशन लिया है, हम ISC का क्या पढ़ना है, सब क्या सब कुछ सीबीएसई का पढ़ना है। इसीलिए मैं आपकी बुक से पीपीटी बनाती हूँ कि जब भी आप पीपीटी खोल के देखो तो आपको बुक का वर्ड टू वर्ड चीज़ें मिल, वर्ड टू वर्ड तो खैर नहीं, पावर पॉइंट, पॉइंट वाइज वो चीज़ें मिल जाएं जो चीज़ें ज़रूरत होंगी, ठीक। तो ISC का कोई वर्ड नहीं छूटता है, कोई ऐसा नहीं कि ये टॉपिक मैंने छोड़ दिया हो पूरे उसका, ठीक, ऐसा नहीं कभी होगा आपके लिए, बेफिक्र। मतलब मेरे बताने का मतलब अपनी तारीफ करना नहीं था, आपकी, आपकी अ, अंदर के डर को हटाना था कि ये मत सोचा करो कि मैम ये छूट गया, क्या हमने ये कर लिया, मैम क्या चैप्टर खत्म हुआ या नहीं हुआ या नहीं। मैं बता देती हूँ आपको, मुश्किल से कुछ कुछ वीडियोस आ रहे हैं, मतलब कुछ कुछ वीडियोस आपको मैं बता देती हूँ कि यार ये है, यहाँ पे ये चीज़ हो गई, तो आपको कंफ्यूजन नहीं है। ISC में एकदम बेफिक्र होकर फॉलो करो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। खैर एनसीईआरटी भी पूरी है, अगर आप सीबीएसई वाले बच्चे देखेंगे पूरी एनसीईआरटी, पूरी एनसीईआरटी का कोई, कोई टॉपिक नहीं छूटा होगा, ठीक है। सो ये क्या बोलते हैं, silver salt of monocarboxylic acid are heated with B R two in carbon tetrachloride, in carbon tetrachloride, समझो बात को, इन कार्बन टेट्राक्लोराइड, ठीक है। So, so alkyl halide containing one carbon atom less than the silver salt is obtained. कुछ समझ नहीं आया ना, समझो रिएक्शन से। मान लो हमारे पास एक एल्काइल और ये सी ओ ओ, मैम ये सी ओ ओ क्या है बच्चों, कार्बोक्सिलिक एसिड, फैटी एसिड जिसको बोलते हैं, कार्बोक्सिलिक एसिड।
सी ओ ओ एच, मान लो ये बताते हैं, अभी बताते हैं, ठीक है। आपको क्या करना है, वो बोल रहे हैं silver salt of monocarboxylic acid, silver salt of monocarboxylic acid को हीट करेंगे विद बी आर टू। तो मैम ये कहाँ से आया? अभी अगेन तुम लोग ये तो नहीं पूछ रहे हो मैम ये कहाँ से आया, यार देखो सिंपल है, एजी को लगाया गया है, मान लो एजी, ए जी बी आर है for example, for an example, साथ में आपके पास आर सी ओ ओ एच, ये ए जी आएगा यहाँ के लग जाएगा, एच बी आर साइड हो जाएगा, ठीक। क्या बनेगा ये, ये बनेगा R C O O A G H B R, ये बन जाएगा, एच बी आर हट गया, ये आ गया। अब ये उठा के हम यहाँ पे लेके आए, ठीक है, तो ये हटा दें, चलो अब ये उठा के हम यहाँ पे ले आए, R C O A G react करो बच्चों बी आर टू के साथ हीट करो तो बनेगा आर में चला जाएगा बी आर, आर में चला जाएगा बी आर, बचेगा सी ओ टू, बचेगा A G B R. Hunsdiecker reaction, अब याद करो पीछे मैम ने कुछ बताया था, हंसडीकर रिएक्शन किसके काम आएगा? Exclusive method for the used for the preparation of alkyl bromide. हमने एल्काइल फ्लोराइड भी पढ़ा, एल्काइल क्लोराइड भी पढ़ा, एल्काइल ब्रोमाइड भी पढ़ा, एल्काइल आयोडाइड भी पढ़ा। आयोडाइड तो कौन सी रिएक्शन होगी? फिंकलस्टीन रिएक्शन। आयोडाइड तो फिंकलस्टीन रिएक्शन, फ्लोराइड तो फ्लोराइड की तो मैम एक ही है, स्वार्ट्स रिएक्शन। ब्रोमाइड है तो हंसडीकर रिएक्शन। क्या ये बात सबको समझ में आ गई? रट रही हैं बातें, दिमाग में घुस रही हैं बातें, एकदम चली जानी चाहिए ताकि अब जब आप इसके बाद कॉपी हटाओ तो आपको कोई दिक्कत ना आए, ठीक है। तो ये होती है हमारी हंसडीकर रिएक्शन। क्या बोलते हैं ये? बोलते हैं भाई फैटी एसिड जो है, alkyl group of fatty acid, या यहाँ पे समझ लो सिल्वर सॉल्ट। चलो अच्छा, फैटी एसिड जो स्टार्टिंग है वो वाली रिएक्शन भूल जाओ, सिंपल समझो silver salt of mono carboxylic acid को हीट करना है किसके साथ? किसके साथ का क्या मतलब है मैम? हंसडीकर रिएक्शन मतलब बी आर टू के साथ, तो यस बी आर टू के साथ आर बी आर बनेगा, कार्बन डाइऑक्साइड बनेगी, ए जी बी आर का प्रेसिपिटेट निकल जाता है। बना के दिखाऊं इसकी कोई रिएक्शन? चलो पहले तो रिएक्शन ही लिख लेते हैं, आर सी ओ ओ ए जी साथ में होगा, साथ में होगा एच बी आर, सॉरी साथ में होगा बी आर टू। क्या बना के देगा? बना के देगा R C O O B R साथ में R C O O B R साथ में ए जी बी आर, ठीक। ये दो चीजें हमें मिल गई। सी ओ टू नहीं लिखा मैंने, एक सेकेंड, सी ओ टू, ठीक, ये हो गया। तो ये चीजें हमें मिल गई। बात सुन में, ये सी ओ टू अलग हो गया भाई, ये सी ओ टू एक साइड चला जाएगा, ए जी चला जाएगा बी आर के साथ, मतलब एक बी आर ए जी के साथ, ऐसे समझो एक बी आर ए जी के साथ, एक बी आर आर के साथ। ये है आपकी हंसडीकर रिएक्शन।
किसकी प्रिपरेशन के लिए? For the preparation of alkyl bromide. दिख रहा है सबको? चलो हल्का हल्का दिख रहा होगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बनाए C H three C O O A G B R two, क्या बनेगा? C H three B R C O two A G B R, ठीक है। और कुछ ले, C H three C H two C O O A G. क्या मैम ए जी, ए जी ही होगा हमेशा? हाँ जी, ए जी ही होगा हमेशा, हमेशा, ठीक। सिल्वर का ही सॉल्ट है वो हमेशा, ठीक है। साथ में लेना है बी आर टू, क्या बना देगा? बना देगा C H three C H two C O O B R plus C O two plus A G B R. Note करो, इतना नोट करो, पहले ये स्क्रीनशॉट लो फटाफट, फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो इसका। ले लिया सबने? चलो ले लिया ना, चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ले लो जल्दी से। अब यहाँ पे क्या आपको कुछ चीजें नई दिख रही हैं, कुछ अलग? नहीं मैम हमको नहीं दिख रहा, एकदम यही बोलोगे ना, नो मैम कुछ भी तो अलग नहीं है बस मैम, लेकिन मुझे तो दिख रही है तो मैं बताऊंगी आपको। एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक second, sorry sorry sorry, extremely sorry, C H three C H two B R और O C O two, sorry. हाँ, अब क्या आपको एक चीज़ नहीं दिख रही है? क्या चीज़ मैम नहीं दिख रही है? यार यहाँ पे अगर हम इस कंपाउंड को देखें और यहाँ पे अगर हम इसको देखें तो यार मुझे तो ये दिख रहा है कि यहाँ पे एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, ठीक। यहाँ पे एक कार्बन, दो कार्बन, अरे तीन कार्बन कहाँ है? अरे तीसरा तो बाहर चला गया, यही सोच रहे हो ना। तो बच्चों ये जो रिएक्शन है, इस रिएक्शन में एक बड़ी कॉमन चीज़ दिखती है कि यहाँ पे कार्बन एटम डिक्रीज करता है। ये रिएक्शन फॉलो होती है with the decrease in the carbon atom. ऊपर भी चेक कर सकते हो आप, यहाँ पे कितने हैं? दो कार्बन, यहाँ पे कितना है? एक कार्बन। इसको मत जोड़ लेना मैम साथ में, नहीं नहीं, कंपाउंड तो अलग अलग बन रहे हैं ना। तो इसको बोलते हैं बच्चों descent of chain. Hunsdiecker reaction में डिसेंट ऑफ चेन फॉलो होता है, यानी कि कार्बन आगे चलते चलते कम होता जाता है, ठीक है। कोई भी रिएक्शन आप इसके ले सकते हो, कार्बन आगे चलते चलते कम होता जाएगा यहाँ पे, क्लियर है ये बात सबको, कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? चलो जल्दी से इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो। अभी यहीं पे इतनी आपकी reaction is more than enough. Solvent लगाना हो सॉल्वेंट लगा सकते हो, ठीक है, कोई भी सॉल्वेंट, जैसे कि फॉर एग्जांपल क्या लगा दूं, कार्बन टेट्राक्लोराइड, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, सी एल टू भी होता है, कार्बन टेट्राक्लोराइड और क्लोरीन, ठीक। यहाँ पे सी एल टू लगा दे रही हूँ, यहाँ नहीं लगा तो यहाँ भी लगा लो, C C L four, C C L four, carbon tetrachloride, ये सॉल्वेंट है, यहाँ पे लिख दूँ C C L four, C C L four था, ठीक। So these are the main reactions, ये कुछ मेन रिएक्शंस है।